Hello friends, welcome back to my channel. आज हम ये फार वाले कपड़े से जैकेट बनाएंगे सर्दी के लिए। बहुत ही इजी है, आप इसको इजीली घर पे बना सकते हैं। ये कपड़ा आपको तोल में भी मिलता है और मीटर के हिसाब से भी मिलता है। तो मैंने ये कपड़ा एक मीटर लिया है, ये बहुत चौड़ा होता है। ये मेरी पुरानी स्वेटर है, इसका मैंने मेज़रमेंट ले लिया है और इसका नाप जो है इस तरह से है, ये जो स्क्रीन पे आ रहा है। अभी क्या करना है हमें, मैंने ये इस इस तरह से इसको लंबाई में नाप के रख लिया है क्योंकि मैं थर्टी वन इंच रखने वाली हूँ। तो सबसे पहले ये देखिए कन्नी इसकी बहुत लूज़ है, तो इसको हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से इसकी कन्नी जो है वो काफ़ी चौड़ी होती है, काफ़ी तकरीबन एक इंच चौड़ी होती है ये कन्नी। तो अगर इसको आप नहीं काटोगे तो बहुत जो है लूज़ रहेगा, तो कटिंग में आपको प्रॉब्लम आएगी। हिप हमारी 21 इंच है, तो हम पहले फ्रंट पार्ट जो है निकाल रहे हैं, तो उसका हम हाफ कर लेंगे साढ़े दस। साढ़े दस में हम दो इंच बटन पट्टी के लिए और एक इंच सिलाई के लिए, तो हम रखेंगे यहाँ पे डबल करके साढ़े तेरह इंच। तो साढ़े तेरह इंच रख के हम डबल करके उसको इस तरह से कट कर लेंगे। ये देखिए ये हमने कट कर लिया है फ्रंट साइड। इसके बाद हम बैक पार्ट काटेंगे, तो सेम वैसे ही साढ़े दस और साढ़े दस में पीछे सिर्फ हमें सिलाई के लिए लेना है, उसमें हम एक ऐड करेंगे, तो हमें यहाँ पे रखना है साढ़े ग्यारह इंच। तो इस तरह से डबल कर लिया है हमने, इसको हम अभी नाप के देख लेंगे। ये देखिए सेट करके रख लेंगे, तो ये हो गया हमारा साढ़े ग्यारह इंच, ये हमने बैक पार्ट लिया है। तो इसको भी हम कट कर लेंगे। ये कपड़ा बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होता है, तो ज़रा सा आप इधर उधर खींचोगे तो उधर ही चला जाता है। तो अगर कहीं से बढ़ जाता है खींचने से तो उसको कट नहीं करना है, बिल्कुल उसको सेट करके रखना है इस तरह से। ये देखिए अब हम जो फ्रंट पार्ट था हमारा उसको हम इस तरह से रखेंगे। अच्छे से हम सेट करके रख लेंगे। इस साइड में जहाँ से खुला है उसको मिला के हम इस तरह से रखेंगे। ये अगर आप थोड़ा सा भी कहीं से खींचोगे तो ये बढ़ जाता है, इसलिए इसको सेट करके रखना बहुत ज़रूरी है।
इस तरह से हम इसको सेट कर लेंगे। तो यहाँ से ये बटन पट्टी वाला जो पार्ट है वो अलग है। यहाँ पे हम इसका 16 इंच तीरा रखेंगे। तो 16 का हाफ हमने लिया है 8 इंच। तो यहाँ से 8 इंच हम इसका जो है कंधा रखेंगे, आर्म होल जिसको बोलते हैं। तो इसके बाद हम यहाँ से जो है फिटिंग का निशान लगाएंगे। अगर आप लूज़ भी रहने दोगे तो भी चलेगा, बट यहाँ से मैं 20 इंच ले रही हूँ जो हमारा फिटिंग था। यहाँ से 7 इंच का निशान लगाएंगे और यहाँ से 18 इंच, 18 का हाफ 9 इंच। नीचे से आपको हिप की फिटिंग बनाने की इतनी, बस आप एक निशान लगा लीजिए कि यहाँ तक आपकी जो हिप है आती है, तो वहाँ से 1 इंच आपको सिलाई में देना है। तो इस तरह से इसको मिला देंगे हम। तो ये देखिए इस तरह से फिटिंग का हम निशान लगा लेंगे। यहाँ से इस तरह से थोड़ी सी हम फिटिंग दे रहे हैं 2 इंच की। इसको हम कट कर लेते हैं। ये देखिए डबल बिल्कुल काटने में बहुत मुश्किल है, तो हम इसको इस तरह से पहले ऊपर वाले पार्ट को कट कर लेते हैं, उसके बाद हम नीचे वाले पार्ट को कट कर लेते हैं। यहाँ से सिर्फ थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा है वो काट लेते हैं, अदरवाइज़ आपको यहाँ से कटाई डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपको लूज़ भी रखना है तो आप बाद में उसको रख सकते हैं। तो चलिए ये हमारे दोनों पार्ट कट गए हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसमें हमें गला कट करना है। तो यहाँ से ये देखिए हम देख रहे हैं कि एक तो हमने जो बटन पट्टी के लिए 2 इंच रखा है, यहाँ, यहाँ तो इसका निशान है, ये बटन पट्टी वाला हमने जो एक्स्ट्रा रखा है। तो यहाँ से हमने 3.5 इंच गला जो है वो खुला रखना है और यहाँ पे 4 इंच का निशान लगाना है। यहाँ पे थोड़ी सी गुलाई देनी है, बहुत गहराई नहीं देनी है। और जो बटन पट्टी है जहाँ पे कट करते टाइम वहाँ पे हमने सीधा कट करना है इस तरह से। वहाँ से सीधा कट किया, फिर इस तरह से ये गला कट कर लिया हमने। उसके बाद सेंटर से हम इसकी कटाई कर देंगे जहाँ पे हम बटन लगाएंगे इस तरह से। तो ये देखिए ये हमने कट कर लिया है। इसके बाद हम बाजू कट करेंगे। ऐसे ही हम ये जो बाद में एक्स्ट्रा कपड़ा बचा है उसको इस तरह से डबल करेंगे। डबल करके उसको 4 फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे भी कन्नी आ गई है दूसरी वाली, पर इसको काटने की ज़रूरत नहीं है, ये बाजू में आ जाएगी सिलाई में।
ये यहाँ से हम एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई के लिए। ये हो गया ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन हमने बाजू रखना है। ऊपर से हमने आधा इंच एक्स्ट्रा लिया है। यहाँ पे हम ढाई इंच का निशान लगाएँगे तो इस तरह से ढाई इंच की कटाई डालेंगे यहाँ पे। अच्छे से आप इसको सेट करके रख लें इस तरह से। ये जो कपड़ा होता है बहुत इधर उधर जाता है तो आपको इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है। तो इस तरह से हम इसको कट कर लेंगे। उसके बाद आपको जितना भी यहाँ से बाजू खुला रखना है उतना आप निशान लगा लीजिए। तो उसके बाद एक इंच एक्स्ट्रा रख लीजिए। यहाँ पे एक्स्ट्रा जो है कपड़ा थोड़ा सा हम निकाल देंगे और इन दोनों बाजू को इस तरह से अलग अलग कर लेंगे। तो बाजू हमारा कट गया है। उसके बाद ये जो कपड़ा बचा है, इससे हमें दो पॉकेट बनाने हैं और कॉलर बनाना है। इसमें कॉलर में कोई हम बुकरम नहीं डालेंगे, बिल्कुल सिंपल तरीके से हम कॉलर बनाएँगे। ये देखिए यहाँ पे हमें इसका पॉकेट बनाना है। पॉकेट की जो लंबाई है हमने साढ़े छः इंच रखनी है और चौड़ाई भी साढ़े छः इंच रखनी है। तो उस हिसाब से जो पॉकेट है ऊपर से फोल्ड होगा तो हम एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे फोल्ड करने के लिए। ये देखिए यहाँ पे साढ़े छः इंच हमें रखना है तो हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पे हमने साढ़े आठ इंच पे निशान लगाया है। इस साइड से हमें, हम लेंगे आठ इंच। तो यहाँ से हमने आठ इंच का निशान लगाया है। ये देखिए, इसको अब हम कट कर लेंगे। यहाँ से दोनों पॉकेट को अलग अलग कर लेंगे। तो ये देखिए, ये दोनों पॉकेट हमारी कट गई हैं। अब इसके बाद जो बाकी का थोड़ा सा कपड़ा बचा है उससे हम कॉलर बनाएँगे। ये देखिए, तो जो कॉलर है हमें साढ़े चार इंच चौड़ा रखना है, तो हम साढ़े चार इंच चौड़ा रख के इस तरह से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको अलग कर देंगे। तो यहाँ पे हमने सारी जैकेट को कट कर लिया है। जो इसकी stitching है वो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। बने रहिए, बाय बाय।